Namskar dosto, आज हम बात करने वाले हैं बिहार में आई हुई anganwadi supervisor के पद पे नई भर्ती के बारे में। दोस्तों बिहार में जो है anganwadi में आप लोग का supervisor के पद पे जो है एक नई बहाली निकल के आ चुकी है और इसका जो विज्ञापन है वो आप लोग का यहाँ पे जारी कर दिया गया है और इसका जो आवेदन प्रक्रिया है वो भी आप लोग यहाँ पे शुरू हो चुका है। आप लोग को जो फॉर्म है उस फॉर्म को भरकर यहाँ पे जमा करना होगा। तो आज मैं आप लोग को जो है इस बहाली के बारे में फुल डिटेल में जानकारी देने वाला हूं कि ये बहाली है क्या, किस तरीके से आप लोग को आवेदन करना होगा, कौन-कौन लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, सारी जानकारी मैं आप लोग को यहाँ पे उपलब्ध करवाने वाला हूँ। सबसे पहले यहाँ पे देखिए मेरे पास जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन पड़ा हुआ है और यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया है कि दिनांक चार दो दो हज़ार तेईस के आलोक में खगड़िया जिला अंतर्गत संचालित बाल विकास परियोजना में पूर्व से स्वीकृत एवं नव स्वीकृत पद के विरुद्ध रिक्त पदों पर कुल तेरह पदों पर सेविका पद से महिला पर्यवेक्षिका के पद पर नियोजन किया जाना है। यानी दोस्तों यहाँ पे क्या है कि टोटल तेरह पदों पे आप लोग का जो बहाली है वहाँ पे होने वाला है और ये जो आप लोग का बहाली है वो खगड़िया जिले में आप लोग कहाँ पे आया हुआ है। तो इस तरीके से आप लोग का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया है कि इच्छुक अभ्यर्थी विज्ञापन प्रकाशन की तिथि से दिनांक पांच तीन दो हजार चौबीस तक अपना आवेदन विहित प्रपत्र में सभी शैक्षणिक प्रमाण पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, पिता के पते से एवं आवासीय प्रमाण पत्र स्व अभिप्रमाणित छायाप्रति संलग्न करते हुए जिला प्रोग्राम को मेल आईडी, यहाँ पे मेल आप लोग का दिया हुआ है, इस पे आप लोग को भेजना होगा। यानी दोस्तों यहाँ पे जो भी आप लोग का डॉक्यूमेंट है, जो भी आप लोग का अनुभव प्रमाण पत्र है, सारा जो डॉक्यूमेंट है उसको लगाकर एक जो फॉर्म दिया गया है उस फॉर्म को आप लोग को भरना होगा। फॉर्म को भरकर जो है सारा कुछ स्कैन करके आप लोग को इस ईमेल आईडी पे मेल कर देना है। अब यहाँ पे आवेदन कौन कौन कर सकते हैं वो आप यहाँ पे थोड़ा सा समझिएगा। थोड़ा सा आप यहाँ पे नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिए आप लोग का पद के बारे में जानकारी दिया हुआ है कि किस कैटेगरी में कितना पद आप लोग यहाँ पे रखा गया है। जैसे कि अनारक्षित वर्ग के लिए एक पोस्ट है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए चार पोस्ट रखा गया है। इस तरीके से आप लोग का जो पोस्ट है वहाँ पे रखा गया है। थोड़ा सा आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया है कि नियोजन हेतु आहारता, यानी दोस्तों कौन कौन लोग यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया है कि अभ्यर्थी केवल महिला एवं जिला अंतर्गत किसी परियोजना प्रखंड की सेविका पद पर कार्यरत हो। यानी दोस्तों जैसे आप लोग का जो बहाली है वो खगड़िया जिले में आप लोग का आया हुआ है, तो खगड़िया जिले में आप किसी भी प्रखंड में जो है सेविका के पद पे अगर आप यहाँ पे काम कर रहे हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। साथ में अभ्यर्थी भारत की नागरिक हो। और उसके बाद जानकारी दिया गया कि अभ्यर्थी जिला अंतर्गत anganwadi पद पर न्यूनतम जो है दस वर्ष का अनुभव प्रमाण पत्र प्राप्त हो। इस हेतु अंतिम तिथि की गणना प्रथम जनवरी दो हजार तेईस के आधार पर की जाएगी, यानी कि एक जनवरी दो हजार तेईस तक में अगर आप लोग का नौकरी कहाँ पे दस साल पूरा हो चुका है, अगर आप यहाँ पे जो सेविका के पद पे काम कर रही हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। यानी कि आहारता इसमें बहुत ज्यादा आप लोग का रखा गया है। अगर पहले से आप सेविका हैं वो भी आप जो है खगड़िया जिले से आते हैं तभी आप यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे, ये आप लोग यहाँ पे जानकारी दिया गया है। आप लोग का जो अधिकतम उम्र है वो आप लोग का छप्पन साल से ज्यादा यहाँ पे नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे जो आहारता है उसमें अगर आप मैट्रिक पास हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारी जो सेविका सहायिका है वो आठवीं पास भी हैं तो वो लोग यहाँ पे आवेदन नहीं कर पाएंगे। अगर आप मैट्रिक पास हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे।
नीचे आप लोग का जो फॉर्म है वो फॉर्म आप लोग वहाँ पे देखने को मिल जाता है। इस फॉर्म को आप लोग को भरना है और जो भी डॉक्यूमेंट है उस डॉक्यूमेंट को लगाकर आप लोग यहाँ पे जो ईमेल आईडी दिया हुआ है, यहाँ पे देखिए एक ईमेल आईडी आप लोग का दिया हुआ है, इस ईमेल आईडी पे आप लोग को सेंड कर देना है और आप लोग का जो आवेदन है वहाँ पे हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग का बहाली निकल के आया हुआ है। ये बहाली कुछ ज़्यादा खास नहीं था, लेकिन आप लोग को जानकारी देना जरूरी था, इसलिए मैंने जो वीडियो है उसको यहाँ पे बना दिया है और आप लोग को जो है सारा जानकारी यहाँ पे उपलब्ध करवा दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर इस वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।